अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my show. आप देख रहे हैं मेरी आवाज़ with uzmababar और मैं हूं आपकी होस्ट uzmababar. मज़े मज़े की recipes के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरा Facebook page और blog विज़िट करें। इसके अलावा आप मुझे ट्विटर पे भी ज्वाइन कर सकते हैं। आज मैं आपके लिए Zaffrani phirni की तरकीब लेके आई हूँ। ये Zaffrani phirni बनाने के लिए जो इंग्रेडिएंट्स हमें चाहिए वो नोट कर लें। दूध हमें चाहिए 750 ml। यहाँ ये मेरे पास पिसे हुए चावल हैं जो मैंने 2-3 घंटे पहले पानी में भिगो के ग्राइंडर में इस तरह बारीक पीस लिए हैं। इसके अलावा आपको चाहिए चीनी 1 कप या हस्बे ज़ायका। ज़ाफ़रान है मेरे पास यहाँ, चुटकी भर ज़ाफ़रान को मैंने 1 टेबल स्पून दूध के अंदर घोल के इस तरह बना लिया है। इसके अलावा हमें गार्निशिंग के लिए बादाम पिस्ते चाहिए। मैंने इसको बारीक बारीक इस तरह कूटा है, आप चाहें तो इसको ब्लांच करके काट के भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले हम अपने पैन में दूध शामिल करेंगे और दूध में उबाल आने तक इंतज़ार करेंगे। अब दूध में उबाल आ चुका है। अब हम इसके अंदर ये पिसे हुए चावल शामिल करेंगे और इसको धीमी आंच पर तकरीबन आधा घंटा हम इसको पकाएंगे ताकि ये गाढ़ा हो जाए। ध्यान रहे कि आप इसमें मुसलसल इस तरह चम्मच हिलाते रहें, वरना ये साइडों से लग भी सकती है। अब साथ ही साथ हम इसके अंदर ये ज़ाफ़रान भी शामिल कर लेंगे। अब हमारी phirni गाढ़ी हो गई है। आप खुद देख सकते हैं कि ये साइडों से चिपक रही है, इसका मतलब है कि ये तैयार है। अब मैं इसके अंदर चीनी शामिल करूंगी और चीनी हल होने तक 1 से 2 मिनट दोबारा पकाएंगे हम इसको। अब हमारी phirni तैयार है। मैं इसको डिश आउट करूंगी। अब हम अपनी phirni को पहले रूम टेम्परेचर पर लाएंगे, उसके बाद गार्निशिंग करके फिर हम इसको डीप फ्रीज़र में रखेंगे। अब हमारी phirni रूम टेम्परेचर पर आ चुकी है। अब मैं इस पर गार्निशिंग करूंगी।
अब मैं इसको तकरीबन 2 घंटे के लिए फ्रीज़र में रख दूंगी ताकि ये अच्छी सी ठंडी हो जाए। अब हमारी phirni सर्विंग के लिए रेडी है। चिल्ड इसको सर्व करें। गर्मियों में ये बेहतरीन sweet dish है। अब मैं आपसे इजाज़त चाहती हूँ। आपकी फीडबैक का मुझे इंतज़ार रहेगा। अल्लाह हाफिज़।